गांधिनगर पब्लिक स्कूल में अंकुरित अनाज की चाट नियुख का आयोजन किया गया जिसकी अंतरःकस कक्षा 9 यू कर्ण 2 ये खाट हिअ और 10 ने अंकुरित अनाज की चाट को विविन प्रकार से तैयर किया तथा कक्षा 9 वा कक्षा 11 की चात्राओं ने मिल्क केक को अनेक प्रकार से आइसिंग कर प्रतियोगीता में प्रतिभाग किया अंकुरित अनाज प्रतियोगीता में कक्षा 9 वा कक्षा 11 के चात्रों ने नेरू हाउस को प्रतमिस्थान गांधी हाउस को दुत्तिये स्था इस प्रत्यों गीता का नेड़ने स्कूल प्रधानाचारे श्रीमति शशी शर्मा प्रधानाचारे गुर्विंदर कौन ने क्या नेड़ने के वल स्वात पर ही निरवर नहीं था अपितु चाच चात्राओं द्वारा प्रियोग किये गए खादे पधार्तों की पोशकता वह उनकी प्रस्तूती पर भी निरवह रहा प्रधानाचारे श्रीमति शशी शर्माजी ने स्वास्ते की धिर शॉर्ष्टी में चाहत चात्राओं से आनेकों प्रफुशν किये तता उनके ग्यानवर्दन लिए पोश्टिक आहार की जानकार्यादी जिस्से सफ़ीश Examples लेने के एक अपना योगदान देते वे पृत्योगीता को सफल बनाया है हमेरे स्कूल में हमने जो हमारी गोईंग अपक्ची है कि इनको हमने कुछ प्रेयास किया है जिसे वो चाने कि जो कुछ वो खाते हैं जो उनकी टाइट है वो उनके लिए कितनी यूस्फुल है और उसके कंटेंट्स चाहें वो प्रोटीन हो बितेमिन्स हो रफेस हो कार्भोहेटेड हो या फैट हो वो किस-किस चीज में होते हैं और उनकी क्या यूटिलिटी है उनको क्या खाना चाहिए और वो कितना है लिए इस ही में हमारे बॉइज में आज बहुत अच्छी यहां पर इस प्राउट शलाइट बनाएं क्योंकि वास्तर में उनका प्रयास था कि एक मिक्स डाइट हो उनके लिए अच्छी क्योंकि आज कल के बच्चे समझ ही नहीं पाते हैं कि उनकी हेल्फ के लिए क्या सही है और हमारी गुल्स में भी आज मिल्क के साथ आइसिंग किया है जिसमें फ्रूट से अच्छी के लिए और प्रयास सिर्फ यही है कि बच्चे जाने कि उनकी डाइट में हेल्वी कंटेंट किया है और उसे वह किस करे प्रेजंट करें जो खाने वालों को भी अट्रेट करें और इसमें बैसे तो कंपुटिशन काफी बड़ा था लेकिन भराउस से चार चार बच्चे आए हैं टीम वर्था तो कि सब लोग मिलकर एक हाउस से तरह से तरह से दौनों कंपुटिशन में हमारे 16 इस्ट्रूएंस तो बोईज में भी 16 बोईज थे और 16 बोईज थे और 16 और क्योंकि यह बच्चे बड़े हो रहे हैं तो उनके लिए इस तरह के कंपुटिशन बहुत अच्छा प्रमोशन देते हैं एक इंसेंटिव देते हैं कि हाँ बच्चे अब सोचें कि आगे जो उनकी हैल्क बनाने के लिए उनकी ग्रूइंग अप बाड़ी के लिए और फ सभी पार्टिस्पेंट्स और मेरे सारे हॉसे और मेरे टींचे इनोंने इसमें बच्चों को तुरी तरह से हल्प की उनको कमोट किया उनको इंसेंटिव दे और उनको अपनी तरफ से गाइडेंस भी दी उन सभी को मेरी शुख करें जीतना या हारना कोई इंपोर्टन नही इंपोर्टन यह है कि आप आगे बढ़ें और पार्टिस्पेंट करें और खुद को अबेस्ट देने का हमेशा कोशिश करें सभी पार्टिस्पेंट्स और सभी हाउस्पेंट्स को मेरे शुख करें